आज ही एक महिना हो गया नरेंद्र मोदी की सरकार बने इस एक महिने में क्या हो इस एक महिने में पेपर लीग की तो मानो आपदा आ गई हो महामारी आ गई है पेपर लीग की महामारी है मोदी जी कहते हैं सब ठीक है लेकिन क्या मोदी जी को फर्क पड़ता है उनको कोई फर् जूजे बेरोजदारी से इस देश का युवा जूजे हिंसा और नफरत से मणीपुर जूजे मोधी जी को क्या फर्क पड़ता है वो तो मौस्कों में आतंक आपसे रुक नहीं रहा है आतंक वादी आपसे कंट्रोल नहीं हो रहे हैं महेंगाई को कंट्रोल करना आपके बस की बात में है इस्पया को आप मजबूफ में कर पारहे हैं तो आप करने क्या है यह अलग बात है कि कि री्चार्ज भी अब इतना महेंगा हो गया है कि सर्कार बने आज यही के दिन जून में उन्होंने अपने पत की शपत कूर तो इस एक महिने में क्या हुआ इस एक महिने में जम्मू कश्मीर में एक नहीं दो नहीं चार आतंकी मुट्वेडों में आठ हमारे जाबाज और दस हमारे लोग शहीत हो गए जो बात करते थे आतंकवाद को कबजे में करने की शद्धालू अब जम्मू कश्मीर में मारे जा रहे हमारे जाबाजों की शहादत हो रही है इस एक महीने में जलपाई गुडी में एक बड़ा रेल हादसा हुआ सोचा था कि पिछली बार बाला सोर के हादसे से कुछ सीखेंगे निल बटा सननाटा सीखा गया जलपाई गुडी में फिर 40-45 लोग बर गए इस एक महीने में पेपर लीग की तो मानो आपदा आ गई हो महामारी आ गई हो इस एक महीने में नीट की परिक्षा का पेपर लीग हुआ उसके बाद नेट का पेपर लीग हुआ फिर CSI एरनेट सखित करना पड़ा नीट की PG सखित करनी पड़ा या दिल्ली विश्वा देर अपना लोग का एक्जाम नहीं करा पा रहा है पेपर लीग की महामारी है मोदी जी कहते हैं सब ठीक है इस एक महीने में दाल का आटे का दही का सब का दाम बढ़ा CNG का दाम बढ़ा टोल्टेक्स का दाम बढ़ा इस एक महीने में देश ने रुपए को निरंद लुड़कते हुए देखा मानुगिरफ्त में ही नहीं आ रहा हो जो कहते थे कि जैसे जैसे रुपिया गिरता है प्रधान मंत्री की प्रतिष्ठा गिरती है उनको सोचने पे मजबूर होना पड़ेगा कि प्रतिष्ठा किस कोते में चली गई इस एक महिने में बेरोजदारी ने आठ महिने का रिकॉर्ड तोड़ दिया लेकिन क्या मोदी जी को फर्क पड़ता है उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है महंगाई से आप जूजिए पेपर लीक की महामारी से आपके बच्चे जूजे बेरोजदारी से इस देश का युबा जूजे हिंसा और नफरत से मणी पुर्जूजे मोदी जी को क्या फर्क पड़ता है वो तो मौसकों में हैं और मौसकों में वो ज्यान दे रहे हैं मौसकों में बता रहा है कि तीन साल में तीसरी बार में वो क्या क्या करने वाले हैं आतंक आपसे रुक नहीं रहा हैं आतंक दुर्लब होता जा रहा है तो यह है एक महिने के मोधी सरकार का फलस्फ़।